हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब। आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं human value and ethics. देखो, जो सब्जेक्ट है आपका human value and ethics, ये सब्जेक्ट आपको कई सारे सिलेबस में दिया हुआ है। जैसे कि ये आपको b pharmacy के सिलेबस में भी है और b pharmacy के सिलेबस में ये आपको third semester AKTU University में दिया हुआ है। तो आज हम इस सिलेबस को स्टार्ट करेंगे, इस सब्जेक्ट को स्टार्ट करेंगे और आज हम स्टार्ट करेंगे यूनिट नंबर वन से। आज के इस lecture में हम कंप्लीट यूनिट वन को कवर करने वाले हैं। तो lecture को ध्यान से सुनना, यहाँ पर रटने जैसा कुछ भी नहीं है, सब कुछ समझने जैसा है। देखो, सब मॉरल वैल्यूज़ की बातें हैं, नैतिक शिक्षा, मूल्य शिक्षा, ये सब हमें पढ़ना है। यहाँ पर हम देखने वाले हैं happiness क्या होती है, prosperity, relationship, physical facilities, self exploration, process for value education, basic guidelines, कई तरह की चीज़ें हमें देखनी है। तो बस आपको कहानी की फॉर्मेट में सुनना है। यहाँ पर मैं आपके लिए दो लैंग्वेज लेकर आया हूँ। देखो, यहाँ पर मैं आपके लिए दो लैंग्वेज लेकर आया हूँ, एक हिंदी लैंग्वेज और एक इंग्लिश लैंग्वेज। सबसे पहले मैं आपको हिंदी में समझाऊंगा और अगर आप अपनी लैंग्वेज खुद बना सकते हैं तो बहुत ही अच्छा, और जो लैंग्वेज नहीं बना सकता उसके लिए यहाँ पर इंग्लिश में भी मैंने लिखा हुआ है। तो काफ़ी मज़ा आने वाला है आपको ये सब्जेक्ट पढ़ने में। जितना बोरिंग आपको ये सब्जेक्ट लगता था उसे उतना ही इंटरेस्टिंग बनाकर मैं आपको पढ़ाऊँगा। तो सबसे सही तो यही रहेगा कि आप मुझसे समझ लीजिए टॉपिक को और फिर आप अपनी लैंग्वेज में लिखिए। और अगर लैंग्वेज बनाने में प्रॉब्लम आ रही है तो यहाँ से आप वर्ड्स को कॉपी कर सकते हैं।
अगर आपको और lecture देखने हैं तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। और अगर आपको नोट्स डाउनलोड करने हैं पीडीएफ फॉर्मेट में तो आप टेलीग्राम से जुड़िए, वहां पर मैंने आपको व्हाट्सएप के बारे में बता रखा है, व्हाट्सएप ग्रुप के बारे में। आप व्हाट्सएप ग्रुप फीचर से जुड़िए और वहां से आप नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज का lecture.
चलिए स्टार्ट करते हैं lecture को। आज आपका टॉपिक है, टॉपिक क्या, पूरा चैप्टर ही है। तो चैप्टर की शुरुआत करेंगे नीड फॉर value education से। value education की हमें क्या नीड है। तो देखो, value education का मतलब आपको पता है, मूल्य शिक्षा। क्या होता है value education का मतलब? value education का मतलब होता है मूल्य शिक्षा। तो value education से आपको क्या-क्या बेनिफिट्स है। देखो, value education हमें सिखाती है कि आपको किस तरह से रहना चाहिए, आपका व्यवहार किस तरह से होना चाहिए, आप किस तरह से खुश रह सकते हैं, आपका समाज के प्रति किस तरह का व्यवहार होना चाहिए। जैसे कि आपने पॉलीमर पढ़ा होगा, अब पॉलीमर क्या करता है, कई तरह के स्ट्रक्चर बना लेता है। वैसे ही जैसे मैं यहाँ पर खड़ा हूँ तो अब मैं दोस्तों के बीच में दोस्तों की तरह रहता हूँ, मैं घर में एक बेटा बन के रहता हूँ, मैं जिसका भाई हूँ उसको छोटे भाई की तरह ट्रीट करता हूँ। तो मेरे अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, डिपेंड करता है नेचर कैसा है, ठीक है, आसपास का एनवायरनमेंट कैसा है, उस तरह से मेरे को ढलना आना चाहिए। तो जो आसपास के एनवायरनमेंट को देखकर ढल जाता है उसमें वैल्यू education अच्छी है। लाइक उसमें नैतिकता है, उसमें मूल्य शिक्षा है, उसको समाज का ज्ञान है, उसको दुनियादारी का ज्ञान है, ये सब है। तो जो वैल्यू education होती है वो आपको happiness और सक्सेसफुल लाइफ प्रोवाइड करती है, आपको खुश रखेगी, आपको एक सक्सेसफुल लाइफ प्रोवाइड करेगी। जैसे अगर मैं एग्जांपल से समझाऊं आपको, तो जैसे मान लीजिए ये एक पर्सन है जो कि काफ़ी सीधा है और काफ़ी अच्छा है। अगर ये सीधा है, अच्छा है, तो ये अच्छे काम करेगा, और अगर ये अच्छे काम करेगा तो ये खुश रहेगा। तो हैप्पी रहने के लिए आपको अच्छा काम करना पड़ेगा। एक सक्सेसफुल लाइफ के लिए भी आपको क्या करना पड़ेगा, अच्छा रहना पड़ेगा, अच्छा काम करना पड़ेगा। तो ये सब हमें किससे सीखने को मिलता है? वैल्यू education से। देखो, कई लोग कहते हैं कि हमारे पास पैसा बहुत है पर हम खुश नहीं रह पाते। क्यों? या तो उनका एनवायरनमेंट ख़राब है, या कई बड़ी-बड़ी फैमिलीज़ में पैसा बहुत होता है पर लड़ाई झगड़े आए दिन प्रॉपर्टी को लेकर। तो वहाँ पर क्या है, वैल्यू education की कमी है, ठीक है। वहाँ पर happiness भी नहीं है, वहाँ उनकी कोई लाइफ भी सक्सेस नहीं हो रही, दिन भर लड़ाई झगड़ा। तो इस लड़ाई झगड़े से बचने के लिए इंसान को वैल्यू education होनी चाहिए, इंसान को मूल्य शिक्षा होनी चाहिए। आजकल की जो स्टडीज़ चल रही है, जैसे हम साइंस वगैरह पढ़ रहे हैं, तो वो जो है हमें सब कुछ सिखाती है पर वैल्यू education नहीं सिखाती। अच्छी बात है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी की जो स्टडी चल रही है वो अच्छी बात है, पर क्या वो हमें वैल्यू education सिखा रही है? नहीं सिखा रही, ठीक है। और देखो वैल्यू education से क्या-क्या होता है। Value education moreover help us to explore inner peace and happiness. Value education से हमें इनर पीस, आत्मा को शांति, मन को शांति मिलती है। जैसे आपने कोई अच्छा काम किया, ठीक है, तो आपको मन को शांति मिलेगी कि हाँ मैंने आज बहुत अच्छा काम किया, मैंने उस गरीब को ये दिया, या फिर मैंने डॉग्स को बिस्किट खिलाए। तो जो भी आप अच्छा काम करते हैं आपको अंदर से खुशी मिलती है। और ये आपको अच्छा काम करने के लिए प्रेरित कौन करता है? आपकी वैल्यू education, आपकी शिक्षा जो आपको मिली है, आपके संस्कार, ठीक है। तो जो आपको शिक्षा मिली है, जो आपको वैल्यू education मिली है, वो आपको इनर पीस बनाए रखने में मेंटेन करता है और happiness प्रोवाइड करता है। इसी लाइन के एंड में आपको लिखा हुआ है, it help us to maintain harmony with our self. हमारा खुद का खुद से तालमेल बना के रखती है वैल्यू education. तो एक काम करना, आप इसके पॉइंट्स लिख लेना कि वैल्यू education आपको क्या-क्या प्रोवाइड कर रही है। जैसे कि ये आपको प्रोवाइड कर रही है इनर पीस, happiness, और यहाँ पर हमने देखा सक्सेसफुल लाइफ, हैप्पी लाइफ, ठीक है।
उसके बाद ये आपको आपके गोल्स को क्लियरली विजुअलाइज कराएगी। अगर आपकी नैतिकता अच्छी है, आपकी वैल्यू education अच्छी है, तो आपका गोल जो है फिक्स रहता है। और अगर आपकी वैल्यू education अच्छी है तो आपके अंदर का पोटेंशियल पहचानने में भी वो आपकी मदद करेगी कि हाँ मैं काबिल हूँ, मैं कर सकता हूँ। तो ये सब वैल्यू education के ऊपर है। जो जितना सीधा, जितना अच्छा अपने टारगेट को लेकर, वो उतनी ही जल्दी टारगेट को अचीव कर लेता है। साथ ही साथ वैल्यू education आपको सिखाती है कि हमें किसी से भी जेलस नहीं होना है, हमें हमेशा भाईचारा रखना है, ब्रदरहुड रखना है, कभी किसी से जेलस नहीं होना। कोई सक्सेस हो रहा है तो हमें उसकी खुशी में खुश होना है, और कोई अगर परेशान है तो हमें उसका हालचाल पूछकर उसका दिल लगाना है। लाइक ये दोस्तों वाला काम हो गया, कोई खुश है तो उसके लिए खुश हो जाओ, कोई दुखी है तो उसे भी खुश कर दो, ठीक है। तो इस तरह से हमें वैल्यू education बहुत सारी चीज़ें सिखाती है। वैल्यू education हमें बताती है इनर पीस के बारे में, happiness के बारे में, हमारे गोल्स को विजुअलाइज कराती है, हमारे पोटेंशियल को पहचानने में मदद कराती है, हमारी जेलसी की फीलिंग को दूर करती है, ब्रदरहुड बढ़ाती है, और साथ ही साथ हमारा परसेप्शन, मतलब हमारा व्यू, किसी भी चीज़ को समझने में हमारा जो व्यू होता है उसको भी इम्प्रूव करती है। परसेप्शन अच्छा करती है एनालाइज करने में, चीज़ों को एनालाइज करने में जो हमारा परसेप्शन है वो भी अच्छा करती है वैल्यू education. तो वैल्यू education के काफ़ी सारे फ़ायदे हमने देखे। नेक्स्ट पॉइंट आपको यहाँ पे दे रखा है बेसिक गाइडलाइंस के ऊपर। देखो वैल्यू education की कुछ बेसिक गाइडलाइंस होती है, वो आपको यहाँ पे बता रखी है। सबसे पहली गाइडलाइन आपको बता रखी है यूनिवर्सल गाइडलाइंस। तो देखो यूनिवर्सल गाइडलाइंस का मतलब क्या होता है। यूनिवर्सल गाइडलाइंस जो होती है वो एप्लीकेबल होती है ईच सिंगल इंडिविजुअल, हर इंसान पे यूनिवर्सल गाइडलाइंस जो है एप्लीकेबल होती है, चाहे वो कहीं से भी हो, कैसा भी हो, ठीक है, इंडिया से है, पाकिस्तान से है, हर किसी पर, चाहे वो अमीर है, गरीब है, ठीक है, या फिर मिडिल क्लास फैमिली वाला है, हर किसी पर यूनिवर्सल गाइडलाइंस जो है एप्लीकेबल होती है। तो हमें गाइडलाइंस कैसी बनानी चाहिए? हमें मॉरल वैल्यूज़ की, या फिर आप बोल लो जो आपकी वैल्यू education है उसकी गाइडलाइन कुछ इस तरह से बनानी चाहिए कि सबका बेनिफिट हो सके, उससे हर एक इंसान का बेनिफिट हो सके, चाहे वो अमीर हो, गरीब हो, छोटा हो, बड़ा हो, मिडिल क्लास फैमिली का हो, सबका बेनिफिट हो। हमें ऐसी गाइडलाइन बनानी है वैल्यू education की। तो सबसे पहले आपको ये बताना है कि वैल्यू education की गाइडलाइंस कैसी होनी चाहिए। वैल्यू education की गाइडलाइंस ऐसी होनी चाहिए जिससे सबका भला हो, सबका बेनिफिट हो। फिर आपको बताना है यूनिवर्सल गाइडलाइंस ऐसी गाइडलाइंस होती है जिसको सबको फॉलो करना पड़ता है।
थर्ड आपको यहाँ पे बता रखा है नेचुरल एंड वेरीफाइएबल। तो नेचुरल का मतलब होता है एक्सेप्टेबल, मतलब आपके मन में कोई दो सवाल ना हो, आपको समझा दिया अच्छे से और आपको मानना है, ऐसा नहीं है कि आप किसी कश्मकश में हैं। तो यहाँ पर एक्सेप्टेबल होना चाहिए और ख़ुद को फोर्स मत करना कि आप उसे एक्सेप्ट करें, आपको अच्छा लगे वो गाइडलाइंस तो ही आपको एक्सेप्ट करनी है। तो यहाँ पर खुद को फोर्स ना करना पड़े उसे एक्सेप्ट करने में, दिमाग में ऐसा ना आए कि ये सही होगा या नहीं, मतलब एक क्लियरिटी रहे। ऐसा होता है ना, कोई भी प्रोडक्ट हम खरीदते हैं तो हमें लगता है कि यार ये ठीक रहेगा या नहीं रहेगा, तो वैसे ही हमें गाइडलाइंस के प्रति ऐसा कुछ नहीं रहना चाहिए। अगर हम सहमत हैं तो ही हमें गाइडलाइंस को फॉलो करना है, पर यूनिवर्सल गाइडलाइंस को तो हर किसी को फॉलो करना पड़ेगा, क्योंकि यूनिवर्सल गाइडलाइंस को कुछ इस तरह से बनाया है जिससे सबका बेनिफिट हो, हर एक इंसान का। ठीक है, तो यहाँ पर आपको दे रखा है universal, natural and verifiable. Second आपको दे रखा है रेशनल। रेशनल क्या होता है? Should not be based on blind beliefs. ऐसी गाइडलाइंस मत बनाना जो कि अंधेपन या अंधविश्वास पे लाइक बिलीव करे, ऐसी गाइडलाइंस हमें नहीं बनानी है, नहीं तो फिर एजुकेटेड पीपल उसे फॉलो नहीं करेंगे। तो हमें ऐसी गाइडलाइन नहीं बनानी है जो ब्लाइंड बिलीफ पे काम करे, otherwise educated individual would discard them, वो उसे फॉलो नहीं करेंगे, वो उसे डिस्कार्ड कर देंगे। ठीक है, मतलब जो गाइडलाइन होनी चाहिए वो लॉजिकल होनी चाहिए, सीधी सी बात है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे दे रखा है ऑल इनकम्पेसिंग, उसका एम ह्यूमन लाइफ को बेटर वे में ट्रांसफॉर्म करना होना चाहिए। जो भी आप गाइडलाइंस बना रहे हो उस गाइडलाइंस का एम क्या होगा, लक्ष्य क्या होगा, उस गाइडलाइन का लक्ष्य होना चाहिए कि ह्यूमन जो है उसकी लाइफ को हम कैसे बेटर कर सके, हर एस्पेक्ट में, चाहे वो थॉट से हो, बिहेवियर से हो, हर एस्पेक्ट में हमें क्या करना है, एक पर्सन की लाइफ को इम्प्रूव करना है, ट्रांसफॉर्म करना है, बेटर करना है। और किसी एक एक्सेप्ट में नहीं, हर एस्पेक्ट में, चाहे वो थॉट से हम करें, बिहेवियर से हम करें, ठीक है, उसके लाइफस्टाइल से हम करें, हमें हर चीज़ को बेटर करना है और उस वो आएगा ऑल इनकम्पेसिंग में। तो basic गाइडलाइंस में हम देख रहे हैं कि basic गाइडलाइंस अच्छी होनी चाहिए जो कि हमारी ग्रोथ करे, डेवलपमेंट करे, और यूनिवर्सल वो होती है जिसको सबको मानना पड़ता है, रेशनल वो होती है जो कि ब्लाइंड बिलीफ पे ना चले, नहीं तो फिर एजुकेशनल पीपल नहीं फॉलो करेंगे उसे। फिर नेचुरल एंड वेरीफाइएबल मैंने आपको बताया, फिर मैंने आपको बताया ऑल इनकम्पेसिंग, ठीक है, यहाँ पर मैंने आपको बता दिया।
लास्ट है लीडिंग टू हारमोनी। अगर हमारी वैल्यू education अच्छी होगी तो हमारी हारमोनी, लाइक हमारा तालमेल अच्छा होगा हर किसी से, खुद के साथ भी और आसपास वाले लोगों के साथ भी। अगर आप संस्कारिक है, आप व्यवहारिक हैं, तो आपका खुद के साथ भी, खुद के साथ भी खुद का व्यवहार होता है ना। एक तो हम खुद का ही ध्यान नहीं रखे, दूसरों का क्या ध्यान रख लेंगे। तो खुद के साथ भी व्यवहार अच्छा रखो, दूसरों के साथ समाज में भी व्यवहार अच्छा रखो। और ये व्यवहार, ये हारमोनी हमें कब अच्छा मिलेगा? जब हमारी वैल्यू education अच्छी होगी। ठीक है, so these are the basic guidelines. Clear हो गई आपको? नेक्स्ट आपको यहाँ पे दे रखा है basic values. देखो, हमें सबके साथ प्यार से रहना चाहिए, सबके साथ प्यार से रहो, वो लव के बारे में बात हो गई। खैर ये तो तुम आजकल एक आध के साथ ही प्यार से रहोगे, पर तुम्हें सबके साथ रहना चाहिए, ठीक है। पीस बना के रखनी चाहिए, कंट्रोल में रहना चाहिए हमारा माइंड, हमें शांति से रहना चाहिए, हमें जल्दी गुस्सा नहीं आना चाहिए, हमें जल्दी रिएक्ट नहीं करना चाहिए। एक अच्छा पर्सन आप क्या मानते हो? जैसे ये पर्सन है तो आप कब बोलोगे कि ये अच्छा है? इसका व्यवहार भी अच्छा हो, इसका बात करने का तरीका भी अच्छा हो, ये प्यार भी सबसे करे और ये शांत भी रहे, इसको जल्दी गुस्सा भी ना आए और ये किसी का नुकसान भी ना पहुंचाए और ये समाज में भी सबसे अच्छे से रहे और इसकी जो पहुंच हो, लाइक व्यवहारिक पहुंच हम बोल सकते हैं कि सबके साथ इसका तालमेल बहुत अच्छा रहे, तो हम कह सकते हैं ये परफेक्ट बंदा है। तो हमें ऐसा ही बनना चाहिए कि हमारी तालमेल सबसे अच्छी रहे, हम किसी का बुरा ना सोचे, किसी के प्रति जेलस ना हो, हम दूसरों की खुशी में खुश होने वाले हों, ये सब आपको देखना होता है। ठीक है, आपको नॉन वायलेंस वाला रहना पड़ेगा यहाँ पे। एक तो सबसे प्यार करो, सबसे शांति से रहो, सच बोलो, नॉन वायलेंस में रहो, ठीक है, हिंसा विंसा नहीं करनी आपको। और जो भी इंफॉर्मेशन है वो हम सही कंडक्ट करें और जो भी हम कर रहे हैं वो भी हम सही करें, लाइक चोरी वगैरह नहीं करनी है, ठीक है, समाज में सही से रहना है, हम सही चीज़ों को करें, सबको प्यार दे, शांति दे, ठीक है, सच्चाई में जिए, ट्रूथ में जियो। ऐसा नहीं है कि व्हाट्सएप पे कोई गलत खबर आ रही तो उसमें जी रहे हैं, सच्चाई में जियो। ये basic values है। अब यहाँ पे आपको पॉइंट्स दे रखे हैं। देखो जो अब यहाँ पे पॉइंट दे रखा है उसका मतलब सिंपल सा है कि हमें जो है दुनियादारी से इंटरेक्शन करने में, हम कहते हैं ना किसी को कि भाई अभी तेरे को दुनियादारी की समझ नहीं है, जब तेरे को दुनियादारी की समझ में आएगी तब तेरे को अक्कल अपने आप आ जाएगी। तो ये सब हम क्यों कहते हैं? क्योंकि उसके मॉरल वैल्यूज़ अच्छे नहीं है, वो जानता नहीं है अभी दुनिया को, ठीक है। तो ये जो मॉरल वैल्यूज़ है, ये जो human values है, ये हमें सिखाते हैं कि दुनियादारी से इंटरेक्ट कैसे करें, किसके साथ उठना बैठना चाहिए, किसके साथ घूमना चाहिए, किसके साथ दोस्ती करनी चाहिए, ये सब हमें कौन सिखाता है? ह्यूमन वैल्यूज़ सिखाती है। तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ है ह्यूमन वैल्यू हमें सिखाती है, हमें गाइड करती है जब भी हम दुनियादारी से इंटरेक्ट करते हैं।
ये जो भी लिखा हुआ है, जैसे रेस्पेक्ट करना, एक्सेप्टेंस करना, कंसिडरेशन करना, किसी को भी अप्रिसिएट करना, किसी की भी बातें सुनना, affection, empathy, love towards other human being, make us harmony in the surrounding. और यही सब हमें करते रहना चाहिए ताकि हम एक अच्छे पर्सन बने। देखो, अच्छे पर्सन बनने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना है, प्यार से रहो, सच बोलो, जो है सामने बोलो, पीछे से मत बोलो। ये जो भी है, जो भी लिखा हुआ है वही समझा रहा हूँ मैं। अब आपको नेक्स्ट पॉइंट में यहाँ पे लिखा हुआ है human values are a tool to manage human relationship. Human values जो होते हैं कुछ टूल्स हैं जो कि हमें पीसफुल लाइफ जीने में हेल्प करते हैं। जैसे कि हमें अच्छी राह पर चलना सिखाते हैं, हमें मदद करना सिखाते हैं, और अगर हम मदद करेंगे, खुश रहेंगे, हमारी हारमोनी सबसे अच्छी रहेगी, तो पीसफुल रहेंगे नहीं रहेंगे हम, हम बड़े शांति से हमारा जीवन को कंप्लीट करेंगे। और ये जो हम खुश थे, हमारी इनर पीस मेंटेन थी, ये सब किसने करा? ये सब वैल्यू education ने करा। तो ह्यूमन वैल्यू कुछ टूल्स है जो कि हमें क्या सिखाते हैं? पीसफुल रहना सिखाते हैं, शांति से रहना सिखाते हैं और पीसफुल लाइफ जीने में हेल्प करते हैं। अब यहाँ पर एक बंदा मैंने खड़ा कर रखा है, एक बार वैल्यू समझ आ जाए then he self control his और हर डिजायर एंड चॉइसेस। देखो, अगर किसी भी बंदे को एक बार ये सारी वैल्यू समझ में आ गई तो वो खुद के कंट्रोल को, लाइक खुद को सेल्फ कंट्रोल कर सकता है, उसकी डिज़ायर को, उसके चॉइसेस को वो चुन सकता है। देखो, अगर किसी भी बंदे को एक बार ये सारी वैल्यूज समझ में आ जाए जो भी मैंने आपको बताई है, तो वो खुद से ही कंट्रोल कर सकता है, वो खुद से ही सोच सकता है कि उसके लिए क्या सही है, वो चॉइसेस कर सकता है और उसकी क्या डिज़ायर है वो खुद से चुन सकता है। तो ये सारी वैल्यूज़ को समझ में आनी चाहिए। नाउ नेक्स्ट आपको दे रखा है content of value education. Content क्या होना चाहिए वैल्यू education का? तो सबसे पहला पॉइंट है it should include all dimension. जैसे मान लीजिए हमें हर डायमेंशन में देखना है, ठीक है, it should include all dimension all at level like thoughts, work, realisation, analysation etcetera. सबका देखना है डायमेंशन, सबका देखना है लेवल, और सब एक्सपेक्ट में हमें सब पर वर्क करने वाला होना चाहिए। लाइक हमें हमारे थॉट को, वर्क को, रियलाइजेशन को, सबको कंट्रोल में रखना होना चाहिए और हमारी जो सोसाइटी है हमें उसमें सही से रहना चाहिए। यही सब यहाँ पे लिखा हुआ है। अब देखो नेक्स्ट पॉइंट में आपको लिखा है कि इंसान को हर रिलेशनशिप मेंटेन करना चाहिए और हर रिलेशनशिप मेंटेन करने के लिए एक सबसे बेसिक सी चीज़ है जो है अंडरस्टैंडिंग। अगर आपको किसी भी रिलेशनशिप को मैनेज करना है तो आपके बीच में होनी चाहिए अंडरस्टैंडिंग और एक हारमोनी। हारमोनी का मतलब होता है तालमेल, तो तालमेल अच्छी होनी चाहिए और अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। चाहे आपका भाई बहन का रिश्ता हो, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड का हो, ठीक है, समाज से कोई हो, किसी का चाचा भतीजा हो, जो भी हो, जितने भी रिलेशनशिप है सबको मेंटेन करने के लिए अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए और हारमोनी होनी चाहिए। एक तो समझ होनी चाहिए आपस में और एक तालमेल बढ़िया होना चाहिए, तो रिलेशनशिप मेंटेन रहेगा, बात ख़त्म। अब ये मत बना लेना तुम इसको क्लिप को काट कर कि एस जी सर बता रहे थे रिलेशनशिप को कैसे मेंटेन करें, हारमोनी होनी चाहिए और अंडरस्टैंडिंग अच्छी होनी चाहिए, हो गया रिलेशनशिप। हाँ, बाबा का ज्ञान, ऐसा मत करने लग जाना तुम। चलो आगे चलते हैं। अब यहाँ पर आपको दे रखा है प्रोसेस ऑफ value education. सबसे पहला पॉइंट है यहाँ पर सेल्फ एक्सप्लोरेशन। आपको यहाँ पे बता रखा है value education की प्रोसेसेस। तो सबसे पहली बात है सेल्फ एक्सप्लोरेशन, खुद को पहचानो, खुद को समझो, दूसरों का मत सुनो। दूसरे हमें क्या कहते हैं, तू ये है, तू ऐसा है, तू वैसा है, तू ये कर सकता है, तू ये नहीं कर सकता। तो ये दूसरों को देखो, यहाँ पर ये जो तीन बंदे मैंने बता रखे हैं, ये तीन बंदे जो हैं इस बेचारे छोटे से बच्चे को डरा रहे हैं कि तू ऐसा है, तू वैसा है। तो दूसरों से मत सुनो कि आप कैसे हो, आप खुद को पहचानो, खुद को समझो। सेल्फ एक्सप्लोरेशन का मतलब होता है खुद को समझना, खुद को पहचानना, खुद को एक्सप्लोर करना, ठीक है। सेकंड लाइन में आपको लिखा है जो कहा जाए या जो बताया जा रहा है ज़रूरी नहीं वो सही हो। आपको मान लो कि कुछ कह दिया मैंने, कुछ बता दिया, तो ज़रूरी नहीं वो सही हो और वो गलत भी नहीं, ऐसा भी ज़रूरी नहीं। तो हमें क्रॉस चेक करना चाहिए और हमें हर चीज़ को एनालाइज करना चाहिए। देखो, अच्छा बंदा वही होता है, एक समझदार बंदा जिसके पास लाइक मूल्य शिक्षा हो, नैतिक शिक्षा हो, वो वही होता है जो हैंड टू हैंड रिएक्ट ना करे, पहले उसको एनालाइज करे, उस बात को समझे, देन वो रिएक्ट करे। ना ज़्यादा इमोशनल होना है उसको किसी के सामने, ना ज़्यादा ओवर रिएक्ट करना है, एक नॉर्मल अपना लाइक मेंटेन करके चले वो। तो जो कहा जा रहा है, जो बताया जा रहा है, ज़रूरी नहीं एग्जैक्ट हो, क्रॉस चेक करो, सेल्फ एनालाइज करो, तभी आप खुश रह पाओगे। किसी की बातों में नहीं आना है, कोई भी आपको कुछ भी कह रहा है पहले आप क्रॉस चेक करो, सेल्फ एनालाइज करो, देन आप डिसाइड करो। तो self exploration is the best exploration. खुद को पहचानो इंस्टेड कि लोग हमें क्या कहते हैं, लोग हमारे बारे में कैसा सोचते हैं, लोग हमें कैसे जानते हैं, हमें उससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट में आपको लिखा है it is a process between what you are and what you want to be. आप क्या हो और आप क्या बनना चाहते हो, ये उसके बीच का प्रोसेस है, ठीक है। सेल्फ एक्सप्लोरेशन, खुद की पहचान, a process of knowing self through the entire situation and existence. हमें खुद को पहचानना है, चाहे कोई भी सिचुएशन आ जाए, कोई भी एग्जिस्टेंस हो, हमें कोई मतलब नहीं है। कोई कुछ कह रहा हो, हमें किसी का कुछ मतलब नहीं है। हमें खुद की पहचान करनी, खुद पे स्टडी करनी, खुद की हारमोनी बना के रखनी है। और जो भी हमें कहा जा रहा है, बताया जा रहा है, ज़रूरी नहीं वो सही हो, हमें क्रॉस चेक करना चाहिए, हमें एनालाइज करना चाहिए, ठीक है।
Recognising one's relation every unit in existence and fulfilling it. देखो सीधी सी बात है, जो भी हम ये सब कर रहे हैं ना, ये हम क्यों कर रहे हैं? ताकि हमारा व्यवहार सबके साथ अच्छा हो। लाइक like, अगर किसी ने हमें आकर गलत बोला है कि आपको ऐसा कह रहा था वो, तो हमें सीधा रिएक्ट नहीं करना, हमें पहले क्रॉस चेक करना है, एनालाइज करना है। और ये जो रिलेशनशिप है ये तभी बना रहेगा, जैसा कि मैंने आपको बताया, जब आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो, जबकि आपकी हारमोनी अच्छी हो। तो पहले हमें क्रॉस चेक करना है, एनालाइज करना, देन हमें रिएक्ट करना है। देखो यहाँ पे लिखा है, हर सिचुएशन से निकलकर हर चीज़ को फेस करके खुद को जानने और समझने की प्रोसेस है सेल्फ एक्सप्लोरेशन। कोई कुछ भी कह रहा है हमें नहीं सुनना, कितना भी हमें फेस करना है हम कर लेंगे। खुद को जानना और समझना ये प्रोसेस ही सेल्फ एक्सप्लोरेशन है और काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन है ये। हर सिचुएशन से निकलकर हर चीज़ को फेस करके खुद को जानने और समझने की प्रोसेस है सेल्फ एक्सप्लोरेशन। नेक्स्ट आपको दे रखा है सेल्फ एक्सप्लोरेशन से हमें पता चलता है हमारे लिए क्या सही है और क्या वैल्यूएबल है। अभी सेल्फ एक्सप्लोरेशन से ही हमें पता लगेगा कि हमारे लिए क्या सही है, किस टाइम पे सही है और क्या वैल्यूएबल है। अगर हमें खुद की पहचान होगी तो, जैसे मेरे अंदर पोटेंसी थी, मेरे अंदर पोटेंशियल था कि मैं टीचर बन सकता हूँ, तो मुझे क्या हुआ, सेल्फ एक्सप्लोरेशन, मैंने खुद को जाना, खुद को टाइम दिया, ठीक है। और हमारे लिए क्या सही है ये हम ही बता सकते हैं, इंस्टेड की पीपल हमारे लिए क्या वैल्यूएबल है, तो ये सब हमें सेल्फ एक्सप्लोरेशन से पता लगता है, ठीक है। यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट देखो, self exploration gives us a chance to understand our self since we live with different people at different time. हम डिफरेंट पीपल्स के साथ रहते हैं अलग अलग समय पर, जैसे कि हमारे family, friend, co worker, we behave accordingly और उन्हीं की तरह हमें बिहेव करना पड़ता है। But to understand harmony with them we need first to understand our self. पर उनके साथ हारमोनी बनाने से पहले हमें खुद को जानना है, ठीक है, हमें खुद को पहचानना है। तो जैसा कि मैंने आपको कहा कि आप किसी के भाई हो, किसी के पति हो, किसी के बेटे हो, तो आपको हर तरफ से अलग-अलग हारमोनी बनानी पड़ती है। पर वो हारमोनी बनाने से पहले आपको खुद को पहचानना है कि आप खुद क्या हो, ठीक है। हमें खुद को देखना है कि हम क्या हैं, कैसे हैं, इससे पहले कि लोग हमें कहें। और अगर आपको लोग कहते हैं तो उन्हें इग्नोर करो, क्योंकि यहाँ पे मैंने बोला है देखो, हर सिचुएशन से निकल कर हर चीज़ को फेस कर कर खुद को जानने और समझने की प्रोसेस है सेल्फ एक्सप्लोरेशन, ठीक है।
नाउ यहाँ पर आपको बता रखा है basic of self exploration. Basic क्या है सेल्फ एक्सप्लोरेशन का? देखो यहाँ पर आपको दे रखा है डिजायर्ड गोल। एक बात बताओ, अगर आप खुद को जानोगे तभी आप अपना डिज़ायर्ड को और गोल्स को सेट कर सकते हो कि हाँ मेरा ये गोल है, मेरी ये डिज़ायर है, मुझे ये करना है। पर आपको कैसे पता लगा कि आपको वो करना है? जब आपने खुद को जाना, जब आपने खुद को सेल्फ एक्सप्लोर किया, तो सेल्फ एक्सप्लोरेशन से आपको आपके डिज़ायर और गोल का पता लगता है। We should find out our desire and goal of our life, and उस गोल तक जाने का प्रोसेस क्या है ये भी हमें फाइंड आउट करना होता है। तो ये सब हमें किससे मदद से मिलता है? हमें सेल्फ एक्सप्लोरेशन की मदद से मिलता है। सबसे पहले हमें खुद का पता करना है कि हम क्या हैं। उसके बाद जब हम सेल्फ एक्सप्लोरेशन करते हैं तो उसकी मदद से हमें पता लगता है कि हमारी डिज़ायर्स क्या है, हमारे लाइफ के गोल्स क्या है और उस गोल तक हम कैसे पहुंच पाएंगे। ठीक है, यहाँ पर आपको सिंपल लिख दिया है मैंने, we should find out desire, goal of our life and उस गोल तक जाने का प्रोसेस क्या है, ये सब हमें पता करना होता है। This two question cover the whole domain of human aspiration. और ये दो ही प्रोसेस है, दो ही क्वेश्चन है जिसने पूरी डोमेन को कवर कर रखा है ह्यूमन एस्पिरेशन के। ठीक है, तो ये किससे मदद से मिल रहा है हमें? सेल्फ एक्सप्लोरेशन की मदद से मिल रहा है। अब यहाँ पर आपको दे रखा है प्रोसेस ऑफ सेल्फ एक्सप्लोरेशन। तो देखो ये है प्रोसेस सेल्फ एक्सप्लोरेशन की, ध्यान से सुनना। आपके पास कोई भी प्रपोजल आया, लाइक किसी का भी प्रपोजल आया या फिर किसी ने भी किसी के भी बारे में आपको कुछ भी बताया, तो आपको उसको इमीडिएटली एक्सेप्ट नहीं करना या इमीडिएटली डिनाई भी नहीं करना। आपको पहले वेरीफाई करना है, क्रॉस चेक करना है। जैसा कि मैंने आपको अभी बताया था कि अगर आपको कोई कुछ कहता है तो आपको सीधा हाँ नहीं करनी, सीधा ना नहीं करनी, सीधा रिएक्ट नहीं करना। आपको थोड़ी देर रुकना है, सोचना है, समझना है, एनालाइज करना है, उसके बाद जवाब देना है। तो ना तो इमीडिएट एक्सेप्ट करना है, ना इमीडिएट डिनाई करना है। We need to verify. Okay, deep सोचो देन वैलिडेट। अच्छे से सोचो, समझो, फिर उसको वैलिडेट करो। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने लिखा है verify on the basis of natural acceptance. हमें पहले रियलाइजेशन करना है, उसकी अंडरस्टैंडिंग करनी है। ठीक है, और live according to the proposal. यहाँ पे आप दो तरह से है देखो, एक है बिहेवियर विथ ह्यूमन, एक है वर्क विथ नेचर। तो अगर आपका प्रपोजल बिहेवियर विथ ह्यूमन वाला था तो आपको म्यूचुअल happiness मिलती है, और वर्क विथ नेचर वाला था तो म्यूचुअल prosperity मिलती है। ये दो पॉइंट आपको याद रखना है। बिहेवियर विथ ह्यूमन वाला था तो म्यूचुअल happiness, और वर्क विथ नेचर वाला था तो म्यूचुअल prosperity मिलती है। तो आपको यहाँ पे पॉइंट बढ़ाने का मैंने बता दिया कि प्रोसेस ऑफ सेल्फ एक्सप्लोरेशन क्या है, कि आपको कोई भी किसी भी बात को इमीडिएट एक्सेप्ट, इमीडिएट डिनाई नहीं करना, आपको डीप सोचना है, वेरीफाई करना है, वैलिडेशन करना है, क्रॉस चेक करना है, एनालाइज करना है, फिर आपको उसके ऊपर एक्शन लेना है।
This process is not complete, it will complete when natural acceptance and experimental validation ultimately lead to realization and understanding in self. अभी क्या होता है कि हमें हमें कब ये लाइक लगेगा कि ये बात सही है, जब हम एनालाइज करेंगे, क्रॉस चेक करेंगे, सही है या गलत पता लग जाएगा। तो यहाँ पर यहाँ पर आपको एक वर्ड दे रखा है experimental validation. Experimental validation का मतलब होता है प्रैक्टिकल प्रूफ। अगर आपके पास कोई प्रूफ है, अगर आपने उसे क्रॉस चेक करके प्रूफ कर लिया, तो फिर वो होता है experimental validation. उसे हम कहते हैं experimental validation. और इस experimental validation की मदद से हमें एश्योरेंस आ जाता है, हमें सेटिस्फेक्शन आ जाता है। अगर कोई भी हमसे कुछ भी कहता है तो पहले हम क्रॉस चेक करते हैं, एनालाइज करते हैं और उसके बाद हमें पता लगता है, तो हमें शांति मिलती है और हमें सेटिस्फेक्शन आता है कि हाँ मैं एश्योर्ड हूँ, मैं सेटिस्फाई हूँ कि तुम सही कह रहे थे। ठीक है। नाउ नेक्स्ट है natural acceptance. Natural acceptance implies unconditional and total acceptance. देखो नेचुरल एक्सेप्टेंस का मतलब क्या होता है, हंड्रेड परसेंट मुझे एक्सेप्ट करना पड़ेगा। टोटल एक्सेप्टेंस होती है natural acceptance. So natural acceptance implies unconditional and total acceptance. यहाँ पर मुझे टोटल या फिर अनकंडीशनल मतलब हंड्रेड परसेंट एक्सेप्टेंस करनी पड़ेगी of the self, people and environment. यहाँ पर आपको देखो लिखा हुआ है एक और point, it also refer to the absence of any exception. यहाँ पर कोई भी एक्सेप्शन नहीं है। जैसा कि मैंने आपको कहा हंड्रेड परसेंट मतलब हंड्रेड परसेंट, ठीक है, टोटल एक्सेप्टेंस मतलब हंड्रेड परसेंट, और अगर हंड्रेड परसेंट है तो यहाँ पर कोई भी एक्सेप्शन नहीं है। तो नेचुरल एक्सेप्टेंस वो होता है जिसकी कोई भी एक्सेप्शन नहीं होती, जो कि टोटली एक्सेप्टेबल होता है, हंड्रेड परसेंट एक्सेप्टेबल होता है विद नो एक्सेप्शन, ठीक है। नाउ नेक्स्ट है आपका experimental validation. ये एक डायरेक्ट और प्रैक्टिकल अप्रोच है हमारी थ्योरी को प्रूव करने के लिए। जैसा कि मैंने आपको यहाँ पे बोला था, experimental validation का मतलब होता है प्रैक्टिकल प्रूफ। हम एनालाइज करते हैं और फिर प्रूफ करते हैं। तो ये एक डायरेक्ट और प्रैक्टिकल अप्रोच है, या तो हमारी डायरेक्ट अप्रोच है या फिर हमारी प्रैक्टिकल अप्रोच है, ताकि जो थ्योरी है, जो भी हमने सुना, उसको सही से प्रूफ करने के लिए उसको हम बोलते हैं experimental validation. तो देखो आपको यहाँ पर एक पॉइंट दे रखा है, यहाँ पर लिखा है कि दूसरे लोग भी हमें बताते हैं कि हम क्या हैं। ये देखो दूसरे लोग भी बताते हैं कि हम क्या हैं।
जैसा हम सोचते हैं इफ़ वो प्रैक्टिकली सच निकले तो उसे हम कहते हैं experimental validation. अगर जैसे मान लो आपने कुछ सोचा या आपने कुछ सुना और अगर वो सच में वैसा ही हो तो उसे हम क्या कहेंगे, experimental validation कहेंगे। ये तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि experimental validation क्या होता है, हमारी थ्योरी को प्रूफ करने का जो होता है उसे हम कहते हैं experimental validation. तो यहाँ पर मैंने एक पर्सन बनाया जो कि सोच रहा है, ठीक है। तो जैसा हम सोचते हैं इफ़ वो प्रैक्टिकली सच निकले तो उसे हम क्या कहते हैं, experimental validation कहते हैं। और ऐसा ही नहीं है कि हम खुद के बारे में सोचते हैं, हम दूसरों के बारे में भी सोचते हैं। फिर हम क्या करते हैं, ट्राई करते हैं कि यार ये बात सच है कि नहीं, हमें पता तो लगे। और अगर वो बात सच निकलती है तो वो experimental validation है। जैसे किसी का रिलेशनशिप चल रहा है तो यार हमें विश्वास नहीं होता कि सच में ऐसा है, फिर हम क्या करते हैं, क्रॉस चेक करते हैं, अरे हाँ यार ऐसा ही है। तो वो हमने क्या करा, वो experimental validation कर लिया हमने, ठीक है, क्रॉस चेक कर लिया। नाउ बेसिक एस्पिरेशन आपको यहाँ पे बता रखे हैं। यहाँ पर एक मैंने बंदा खड़ा कर रखा है, हालांकि ये बंदा दिख नहीं रहा पर है, एवरीवन में खड़ा कर रखा है मैंने। तो यहाँ पर जो पॉइंट है वो है everyone aspire to be happy and put all possible efforts to make it happen. सब खुश रहना चाहते हैं और सारे पॉसिबल एफर्ट्स लगा देते हैं खुश रहने के लिए। The outcome from his effort depend on the focus of effort. हमने कितना एफर्ट किया उतना ही आउटकम आएगा, ठीक है। जितनी हमने मेहनत करी थी उस हिसाब से ही हमारा रिजल्ट आएगा। तो जितना हमने एफर्ट किया, जितनी हमने मेहनत करी, जितना हमने एफर्ट किया उतना ही आउटकम आता है, ठीक है। The outcome from is effort depend on the focus of the effort. हमने उस एफर्ट पर जो हम काम कर रहे हैं, हमने उस एफर्ट पर कितना फोकस लगाया उतना ही रिजल्ट हमें मिलेगा। व्हेन द नोशंस, नोशंस का मतलब होता है धारणा, हमारी जो धारणा होती है ना वो, अगर हमारी धारणाएं सही है, अगर हम किसी काम को कर रहे हैं और हमारी धारणाएं सही है तो हमें म्यूचुअल happiness मिलेगी, हमें खुशी मिलेगी। और अगर हमारी धारणाएं गलत है तो हमें अनहैप्पीनेस मिलेगी। तो ये बेसिक एस्पिरेशन है कि हर कोई खुश रहना चाहता है, ठीक है। और हम जितने एफर्ट्स लगा रहे हैं, जितना हम मेहनत से एफर्ट्स लगा रहे हैं उतना ही हमें रिजल्ट मिलेगा। अगर हमारी मन की धारणाएं, धारणाएं को हम क्या बोलते हैं, नोशंस, अगर हमारी नोशंस मतलब धारणाएं प्योर होगी, अच्छी होगी तो हमें खुशी मिलेगी, म्यूचुअल happiness मिलेगा। पर अगर हमारी धारणाएं जो है रॉन्ग है, हमारी नोशंस जो है रॉन्ग है, तो हमें अनहैप्पीनेस मिलेगी।
यहाँ पर आपको बेसिक एस्पिरेशन में चार डायमेंशन दे रखे हैं, थॉट, बिहेवियर, वर्क, रियलाइजेशन। ये मेन है, हम क्या सोचते हैं, हमारा बिहेवियर कैसा है, वर्क, रियलाइजेशन, ये चार डायमेंशन है। ठीक है। सोसाइटी लेवल पर हर पर्सन चाहता है कि उसकी हारमोनी मेंटेन रहे। सोसाइटी लेवल पर मतलब आसपास के सभी से उसकी हारमोनी कैसी रहनी चाहिए, मेंटेन रहनी चाहिए। जैसे कि हमारे तारक मेहता में जेठा भाई, जेठा भाई जब भी बाहर निकलते हैं जेठालाल, तो पूरी सोसाइटी उनको पूछती है और जेठा भाई कैसे हो, जेठा भाई कैसे हो। तो वो जेठालाल जो है वो बात अलग है कि जेठालाल बबीता को पूछने जाता है, बाकी पूरी सोसाइटी तो जेठालाल को ही पूछती है ना। तो जेठालाल ने क्या कर रखा है, व्यवहार बना रखा है, तो वही बनाना है हमें भी। देखो सोसाइटी लेवल पर, यहाँ पे देखो मैंने लिखा हुआ है, सोसाइटी लेवल पर हर पर्सन चाहता है कि उसकी हारमोनी मेंटेन रहे, ये लाइन का मतलब है। At the level of society individual aspire to ensure harmony. हर बंदा चाहता है सोसाइटी लेवल पर कि उसकी हारमोनी अच्छी रहे, तालमेल उसका सबसे बना रहे। नेक्स्ट आपको यहाँ पे लिखा है now let us say that you want to best college और pay best job, now think why do you want this. आप क्यों चाहते हो एक अच्छी जॉब लगना, एक अच्छे कॉलेज में admission. If we keep on asking the question to our self then we will find out it is so because it's our basic desire, it make us feel the best and the happiest. देखो मैं एक स्टूडेंट हूँ, जैसे मान लीजिए मैं एक स्टूडेंट हूँ, तो मुझे कॉलेज अच्छा चाहिए, मुझे जॉब अच्छी चाहिए। क्यों? क्योंकि ये कॉलेज अच्छा होगा तो जॉब अच्छी होगी, और जॉब अच्छी होगी तो मैं खुश रहूँगा, मैं हैप्पी फील रहूँगा, ठीक है, मैं खुश रहूँगा। और अगर मैं खुश रहूँगा तो मेरा आसपास का एनवायरनमेंट सही रहेगा, मेरे घर वाले खुश रहेंगे, और मेरे घर वाले खुश रहेंगे तो उनके आसपास का एनवायरनमेंट सही रहेगा। अल्टीमेटली हमने क्या करा, हमने, हमें क्यों चाहिए बेस्ट पे जॉब और हमें क्यों चाहिए बेस्ट कॉलेज, ताकि हम खुश रहें, ठीक है। तो एक स्टूडेंट से अच्छा कौन ही समझेगा अच्छे कॉलेज की कीमत, जो कि अभी सब आपके लाइक टीचर्स अच्छे होने चाहिए, कॉलेज तो फिर भी चलेगा, कैसा भी चलेगा। Similarly think of any situation और डिजायर्ड एंड फाइंड आउट। ऐसे ही आप किसी भी सिचुएशन को ले लो और खुद सोच के देख लो कि आपको खुशी किससे मिलेगी। जैसे मैंने तो एक कॉलेज का एग्जाम्पल दे दिया, जॉब का एग्जाम्पल दे दिया, ठीक है। नाउ नेक्स्ट टॉपिक है आपका basic requirement for fulfilment of aspiration of every human being, understanding prosperity and happiness. अब देखो इतना बड़ा पैराग्राफ है, इसका मतलब क्या है, जो लाइंस लिखी हुई है यहाँ पर, इसका मतलब देखते हैं।
देखो यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट दे रखा है, right understanding, right relationship and physical facilities are the three main thing required to fulfil basic aspiration. एक इंसान को क्या चाहिए? अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो, रिलेशनशिप उसका सही चले, ठीक है, और फिजिकल फैसिलिटीज़ उसके पास बढ़िया हो। तो ये तीन चीज़ें तो हर इंसान को चाहिए कि उसकी अंडरस्टैंडिंग प्रॉपर हो, रिलेशनशिप उसका सही हो, फिजिकल फैसिलिटीज़ वगैरह सब कुछ हो। ये तीन मेन थिंग्स होते हैं। अब कोई भी एस्पिरेशन है तो वो जो है डीप होती है हमारी, लाइक जो हमारी इच्छाएं होती है वो काफ़ी डीप होती है। और इच्छाएं हम क्यों करते हैं, हम डिज़ायर्स क्यों करते हैं? क्योंकि अल्टीमेटली जो हम डिज़ायर कर रहे हैं उससे हमें क्या मिलने वाला है? happiness, prosperity, ठीक है। और एक इंसान को क्या चाहिए? लाइक रोटी कपड़ा मकान, ये सुना होगा आपने। तो यहाँ पे ये पॉइंट भी लिखा है, we need such thing to satisfy our basic need like food, clothing and shelter. वही वाली बात हो गई, रोटी कपड़ा मकान चाहिए, ठीक है। सबसे पहला पॉइंट है right understanding. Right understanding better help us to maintain feeling of different relation. जैसे कि मैंने आपको कहा, अगर रिलेशनशिप को मेंटेन रखना है तो अंडरस्टैंडिंग और हारमोनी अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। अब ये तो सभी को पता है कि हाँ सर अंडरस्टैंडिंग तो अच्छी चाहिए ही, ठीक है, और तालमेल भी अच्छा होना चाहिए। सेकंड है relationship based on love and trust. देखो मैं नहीं बोल रहा, ये बोल रहा है कि रिलेशनशिप किस पे बेस्ड है? प्यार करने पे, भरोसे करने पर, ठीक है, एक दूसरे को समझने पर, केयर करने पर, रेस्पेक्ट करने पर। अब ये तुम मुझसे ऐसा जानते हो क्योंकि तुम सब रिलेशनशिप में हो, ठीक है, तो तुम्हें पता ही होगा कि लव करने पर, ट्रस्ट करने पर, अंडरस्टैंडिंग करने पर, केयर करने पर, एक दूसरे की रेस्पेक्ट करने पर रिलेशनशिप अच्छा चलता है। और ये रिलेशनशिप सिर्फ बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड वाला नहीं है, पापा बेटे वाला, समाज वाला, मतलब आप जिस भी रिलेशनशिप में लग रहे हो सब में क्या करना है, प्यार से रखना है, ट्रस्ट रखना है, एक दूसरे को समझना है, एक दूसरे को केयर करनी है, एक दूसरे का सम्मान करना है, ठीक है। तो बाप बेटे वाला, मतलब जितने भी रिलेशनशिप है, पर तुम तो बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड से ही याद रखो क्योंकि तुम्हें याद रहेगा उससे कि अगर रिलेशनशिप अच्छा होना चाहिए बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड का, तो आपको एक तो प्यार से रखना है, भरोसे से रखना है, एक दूसरे को समझना है, एक दूसरे की केयर करनी है और एक दूसरे की रेस्पेक्ट करनी है। बस इतना सा करना है, बात पक्की, ठीक है। नेक्स्ट है फिजिकल फैसिलिटीज़। वही सब, रोटी कपड़ा मकान, यही हमें चाहिए, और शेल्टर के साथ प्रोटेक्शन हो जाए तो क्या ही कहने, ठीक है। नेक्स्ट है आपका concept of S S S S. तो देखो यहाँ पर जो चार बार एस लिखा हुआ है इसका मतलब क्या है? साधन संपन्न सुखी समृद्ध, साधन संपन्न सुखी समृद्ध, ये देखो, ठीक है।
अब यहाँ पर इंसान को कैसा होना चाहिए? इंसान के पास सारी फिजिकल फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, सारी रिक्वायरमेंट उसकी सही होनी चाहिए, तब जाके वो खुश रहेगा, प्रोस्परस रहेगा। प्रोस्परस का मतलब समृद्ध रहेगा, ठीक है, उसे अच्छा लगेगा। और ये सब होने के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए? Right understanding, relationship and physical facilities. समझ होनी चाहिए, रिश्ते निभाने आने चाहिए, ठीक है, और हम कह सकते हैं हारमोनी मेंटेन होनी चाहिए, सारी फिजिकल फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, रोटी कपड़ा मकान, ठीक है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे दे रखा है राइट अंडरस्टैंडिंग का एक टॉपिक, ठीक, ये वाला टॉपिक आपको मैंने डिटेल में यहाँ पे दे रखा है। राइट अंडरस्टैंडिंग से आप क्या समझते हैं? देखो, अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग सही होगी, आपकी अंडरस्टैंडिंग राइट होगी, अगर आप सही समझते होंगे, आपकी अंडरस्टैंडिंग सही होगी, तो सही समझ के साथ रिलेशनशिप को मेंटेन करना भी आपको आता होगा। क्योंकि अगर आपकी समझ सही है तो आप हर रिश्तों को समझ कर मेंटेन कर सकते हो, हर रिश्तों को समझ सकते हो। तो रिलेशनशिप आपकी बहुत सही रहेगी अगर आपकी राइट अंडरस्टैंडिंग है, आपकी समझ सही है तो। सेकंड, क्या ज़रूरी है, कितना ज़रूरी है और कब ज़रूरी है, ये हमें तभी पता लगेगा जब हमारे पास समझ होगी। क्या ज़रूरी है? जैसे मान लीजिए अगर मैं lecture बनाता हूँ तो मुझे ट्राइपॉड ज़रूरी है, कैमरा ज़रूरी है। कितना ज़रूरी है? एक एक काफ़ी है। और कब ज़रूरी है? जब मैं ग्रो करूँगा तो डे बाय डे वीडियो की क्वालिटी जो है इम्प्रूव आएगी। तो ये सब मेरे किस वजह से हुआ? राइट अंडरस्टैंडिंग की वजह से। तो अगर मुझे सही समझ होगी कि किस टाइम पे क्या करना है, पहले क्या ज़रूरी है, फिर वो कितना ज़रूरी है और समय के साथ ज़रूरी है या नहीं, ये तीनों बातें आपको देखनी है फिजिकल फैसिलिटीज़ में। Decide requirement, ensure more than it lead prosperity in us. तो यही सब बातें हमने देखी है, ठीक है। तो एक रिलेशनशिप को मेंटेन रखने के लिए भी आपके पास सही समझ होनी चाहिए, क्योंकि रिलेशनशिप को मेंटेन करने में आपको एक भरोसा होना चाहिए, ट्रस्ट होना चाहिए, लव होना चाहिए, केयर होनी चाहिए, प्रॉपर हैंडलिंग होनी चाहिए। ये मैं नहीं बोल रहा, ये बोल रहे थे नोट्स, ठीक है, ये मत बोलना कि मैं बता रहा हूँ। और फिजिकल फैसिलिटीज़ में क्या है कि हमें क्या ज़रूरी है, कब ज़रूरी है और उस समय पे जो हम ले रहे हैं क्या वो सही में ज़रूरी है, इन सब की समझ होनी चाहिए। तो ये हुआ राइट अंडरस्टैंडिंग। नेक्स्ट आपको यहाँ पे कंसेप्ट दे रखा है एस वी डी डी और S S D D, S V D D और एस एस डी डी। अब यहाँ पर एस वी डी डी का मतलब क्या है और एस एस डी डी का मतलब क्या है? देखो जो एस वी डी डी यहाँ पे आपको दे रखा है, वेट ए मिनट, ये जो एस वी डी डी आपको दे रखा है इसका मतलब है फैसिलिटी नहीं है और ऐसा लगता है खाली खाली है, कुछ भी नहीं है इंसान के पास। ये जो इंसान यहाँ पे खड़ा कर रखा है इसके पास कोई फैसिलिटी नहीं है, ठीक है, और ये एम्प्टी फील करता है, खाली खाली फील करता है, काफ़ी ज़्यादा अनहैप्पी है।
तो यह है एस वी डी डी का कंसेप्ट कि ना तो फैसिलिटी है, एक तो फैसिलिटी नहीं है, एक उसको एम्प्टी फील हो रहा है और एक वो अनहैप्पी है। तो ये हुआ एस वी डी डी। अब आ गया S S D D. S S D D में क्या होता है, फैसिलिटीज़ तो हैं पर वो फिर भी अनहैप्पी है। होते ना कुछ लोग फैसिलिटीज़ होने के बावजूद भी अनहैप्पी रहते हैं, तो वो आते हैं एस एस डी डी में। और जिनके पास फैसिलिटी नहीं होती और वो अनहैप्पी रहते हैं वो आते हैं एस वी डी डी में। तो एस वी डी डी का कंसेप्ट सीधा सा है कि आपके पास फैसिलिटी नहीं है और आपको खाली खाली लग रहा है और आपके पास खुशी भी नहीं है, आप अनहैप्पी हैं, ठीक है ना। तो फैसिलिटी है और आपको लग भी खाली खाली रहा है और आप अनहैप्पी हैं, तो एस वी डी डी। और अगर आपके पास फैसिलिटीज़ है बट फिर भी आप अनहैप्पी हैं, उनसे वंचित हैं, तो आपका है एस एस डी डी। तो ये दो छोटे से कंसेप्ट थे। नाउ नेक्स्ट है happiness, अनहैप्पीनेस एंड prosperity. तो आप सभी को पता है happiness क्या होती है। कोई भी अच्छा काम करोगे तो आपको खुशी मिलेगी, इनर पीस मिलेगा, ठीक है। तो happiness क्या है, एक एफर्टलेस फीलिंग है, harmony within us and around. और ये जो खुशी मिलती है ना, इससे हमारा खुद का तालमेल भी अच्छा होता है और हम लोगों से कॉन्फिडेंट होके बात करते हैं। अगर हमने कोई अच्छा काम किया होगा तो हम कॉन्फिडेंट होके बात करेंगे, हम खुश होके बात करेंगे, हमारा नेचर और अच्छा हो जाएगा, ठीक है। और ये जो खुश होना है ना, लाइक यहाँ पर आपको दे रखा है trust, honesty, respect, confidence etcetera come along with happiness. अगर आप खुश हैं तो आपको ट्रस्ट भी होगा किसी पे, आपकी ईमानदारी भी जगेगी, आप रेस्पेक्ट भी करना सीखेंगे और आप किसी भी बात को लेके कॉन्फिडेंस भी रहेंगे, कॉन्फिडेंट भी रहेंगे। तो ये happiness के साथ आता है। ट्रस्ट, होनेस्टी, रेस्पेक्ट, कॉन्फिडेंस, ये सब किसके साथ आता है? Happiness के साथ। और happiness क्या है? एक एफर्टलेस फीलिंग है जो कि हमारी खुद की हार्मोनी खुद से और सराउंडिंग से बना के रखती है। तो ये है happiness, एक एफर्टलेस फीलिंग जो खुद की हार्मोनी खुद से और सराउंडिंग से बना के रखती है। और happiness के साथ ट्रस्ट, होनेस्टी, रेस्पेक्ट, कॉन्फिडेंस सब कुछ आता है। और अगर आपकी धारणाएं अच्छी है, फोर्थ पॉइंट में लिखा है when the notions are right happiness is achieved. अगर आपकी धारणाएं अच्छी है, अगर आपका मन साफ है, दिल साफ है, तो आपको मिलेगी खुशियाँ, ठीक है। नाउ अनहैप्पीनेस की बात करें, when our notion are having flaw और कॉन्ट्राइंडिक्शंस, मतलब हमारे नोशन, मतलब हमारी धारणाएं गलत है, किसी काम को करने में हमारी धारणाएं गलत है, तो हमें दुख ही मिलेगा, कभी भी खुशी नहीं मिलेगी। तो अगर हम किसी गलत काम को कर रहे हैं या किसी गलत मन से कर रहे हैं तो हमें कभी भी खुशी नहीं मिलेगी। For instance, if we do not trust our partner, it creates uncomfort and conflict for both. देखो यहाँ पर अनहैप्पीनेस की बात हो रही है, तो पहला पॉइंट देखा हमने अनहैप्पीनेस का कि अगर आप मतलब लाइक मैंने आपको बोला था धारणाएं, तो अगर आप आपकी धारणाएं सही नहीं रखते, गलत धारणाओं से अगर आप कोई काम कर रहे हैं तो आपको खुशी नहीं मिलेगी, आपको अनहैप्पीनेस मिलेगी।
अगर आपकी धारणाएं गलत है तो। दूसरा, अगर आप अपने पार्टनर पे भरोसा नहीं करते, आप अपने पार्टनर पे ट्रस्ट नहीं करते, तो उसकी वजह से भी आप में टकराव हो सकती है और आपको अनकंफर्ट होना सकता है दोनों को, ठीक है। थर्ड है mistrust, dishonesty, lack of respect and lack of confidence. जो भी यहाँ पर आ रहा था खुश होने की वजह से, खुश होने की वजह से, happiness की वजह से ट्रस्ट बढ़ रहा था, होनेस्टी आ रही थी, ईमानदारी, रेस्पेक्ट आ रही थी, कॉन्फिडेंस आ रहा था। अब इन सब का उल्टा हो जाएगा, उधर ट्रस्ट कम होता जाएगा लोगों पे से, ईमानदारी खुद की भी चली जाएगी, एक दूसरे की रेस्पेक्ट भी नहीं करेंगे, हम लड़ते रहेंगे और कॉन्फिडेंस भी आपका ख़त्म सा होता रहेगा, ठीक है। तो ये सारी फीलिंग आती है अनहैप्पीनेस के साथ। अगर आप उदास हैं तो आपको ये सारी फीलिंग आती है। Also when we create a distraction and not focus on what we desire for, we become happy. और अगर मान लीजिए आपका कोई गोल है, ठीक है, आपने सेट किया है कि मुझे एम बी बी एस करना है, या आपको लाइक जीपेट क्रैक करना है, जीपेट की तैयारी करनी है, जीपेट क्रैक करना है, ऑल इंडिया रैंक लानी है, बट इंस्टाग्राम क्या है, एक तरह से डिस्ट्रैक्शन है। तो अगर आप जीपेट की तैयारी छोड़ के डिस्ट्रैक्शन में लग गए तो फिर आपको ये भी थोड़े टाइम बाद क्या कर देगी, सेट कर देगी कि यार मैंने करा क्या, मैं तो जीपेट की तैयारी करने आया था और मैं तो यहाँ इंस्टाग्राम चला रहा हूँ, रील देख रहा हूँ, कच्चा बादाम सुन रहे हैं। तो फिर उस टाइम क्या होगा कि लाइक आपका टारगेट से आप भटक जाओगे, डिस्ट्रैक्शन में लग जाओगे, तो फिर कुछ टाइम बाद आपको अनहैप्पीनेस होगी। और अनहैप्पीनेस के साथ देखो डिसऑनेस्टी आती है, लैक ऑफ रेस्पेक्ट आती है, लैक ऑफ कॉन्फिडेंस आता है, मिसट्रस्ट होता है, खुद पे ही आप डाउट करने लग जाओगे, सेल्फ डाउट होता है, खुद को पहचान भी नहीं पाओगे, सेल्फ एक्सप्लोरेशन में भी प्रॉब्लम आ जाएगी। तो ये है अनहैप्पीनेस। नाउ बात करें prosperity की, तो prosperity क्या है, एक मटेरियलिस्टिक सक्सेस है, मतलब सीधा सा है ग्रो करना। पहले आप स्टार्टिंग में जैसे मान लीजिए कुछ नहीं थे, फिर आपने ग्रो करा और ग्रो करा, तो एक मटेरियलिस्टिक सक्सेस को हम क्या कहेंगे, prosperity. It is associated with materialistic world, ठीक है, जिससे आपकी फैसिलिटीज़ दिन पे दिन बढ़ती जा रही है, आपका पोजीशन अच्छा है। Once when we have enough facility we feel calm and prosperous, mainly the feeling of being successful. अगर हमारे पास लाइक बहुत तरह की फैसिलिटीज़ है तो हम काफ़ी शांत रहेंगे, हम काम रहेंगे और एक तरह से खुद को सक्सेसफुल समझेंगे, ठीक है। तो ये ग्रो करेंगे ना जब हम, जैसे अगर मैं खुद का एग्जांपल दूँ तो मैंने भी ग्रो करा है और मैं भी ग्रो कर ही रहा हूँ, और इंसान हमेशा ग्रोइंग फेज में ही रहता है टिल डेथ, हमेशा स्टूडेंट रहता है, हमेशा सीखना रहता है उसे, और टिल डेथ तक वो, टिल डेथ तक वो ग्रो ही करता है।
थर्ड पॉइंट है यहाँ पर अबंडेंस और ampleness of our desired thing make us prosperous. मतलब यहाँ पे आपको लिखा है prosperity को समझने के लिए हमें ये जानना ज़रूरी है कि हमारी कौन सी फिजिकल फैसिलिटीज़ कब ज़रूरी है, हमारी कौन सी फिजिकल फैसिलिटीज़ कब ज़रूरी है। जैसे मान लीजिए मैं शुरू में वीडियो बनाता था तो मेरे पास कैमरा ज़रूरी था, पर अभी मेरे को कैमरा की नीड नहीं है क्योंकि अभी मैं वाइट बोर्ड पे बहुत कम वीडियो बनाता हूँ। अब मैं सोच रहा हूँ कि वाइट बोर्ड को हटा के स्मार्ट बोर्ड लाने का। तो ये मैंने कब सोचा, जब मेरे को बहुत टाइम हो गया, दो साल से चैनल चल रहा है, ग्रो कर रहे हैं हम धीरे धीरे, तब मैं सोच रहा हूँ कि हाँ मुझे शिफ्ट करना चाहिए। तो यही है prosperity. Prosperity को समझने के लिए हमें ये जानना ज़रूरी है कि हमारी कौन सी फिजिकल फैसिलिटीज़ हमें कब ज़रूरी है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट हम आते हैं prevailing notions of happiness and prosperity and their consequences. देखो यहाँ पर रीड करने का है, वन बाय वन रीड करते चलो। सबसे पहला पॉइंट है we are trying to achieve happiness and prosperity by maximising accumulation and consumption of physical facilities. हम क्या करते हैं, हम ट्राई कर रहे हैं अचीव करने का, एक तो happiness और एक बहुत सारी prosperity, ठीक है। हम फिजिकल फैसिलिटीज़ हमारे पास जो भी है उसका एक्यूमुलेशन करके हम happiness और prosperity को अचीव करने का ट्राई कर रहे हैं। It is become anti ecological and anti people and threatening the human survival. और इसकी वजह से क्या हो रहा है, ये एंटी इकोलॉजिकल है, एंटी पीपल है। मतलब अगर हम हमारी सुख सुविधा के लिए, हमारी prosperity के लिए फिजिकल फैसिलिटीज़ का बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाएंगे या हद से ज़्यादा फ़ायदा उठा रहे हैं तो वो गलत है, वो एंटी इकोलॉजिकल है। एंटी इकोलॉजिकल कैसे है वो समझो। पॉइंट समझ में आ रहा है आपको? अगर हम कंजप्शन बढ़ा रहे हैं फिजिकल फैसिलिटी का, जिससे हमें मिल रही है happiness and prosperity, पर कंजप्शन बढ़ाने से हम वो काम जो कर रहे हैं वो एंटी इकोलॉजिकल है, एंटी पीपल है और थ्रेटनिंग है ह्यूमन सर्वाइवल के लिए। क्योंकि अगर हम इकोलॉजी को डिस्टर्ब करेंगे, अगर हमने इकोसिस्टम को डिस्टर्ब किया, तो एक फ़िश अगर नहीं रही तो उस पर जो ज़िंदा रहने वाले ऑर्गेनिज्म है वो भी नहीं रहेंगे, फिर उस पर ज़िंदा होने वाले वो भी नहीं रहेंगे। इस तरह से पूरी साइकिल डिस्टर्ब हो जाएगी और अल्टीमेटली ह्यूमन का एक्सटिंक्शन आ जाएगा। तो हमें हमारी फैसिलिटीज़ का एक लिमिटेड कंजप्शन करना है। ऐसा नहीं है कि हम करते जा रहे करते जा रहे, हमें खुशी मिल रही है तो हम अनलिमिटेड कंजप्शन कर रहे हैं, ऐसा नहीं करना है। शुरू शुरू में जियो वाले ने अनलिमिटेड नेट दिया था ना, और उसके बाद लिमिटेड कर दिया ना, और रिचार्ज भी बढ़ा दिया ना। तो एक एग्जाम्पल है कि हमें कुछ भी काम अनलिमिटेड नहीं करना चाहिए, वरना हमें आदत लग जाएगी। और अगर हम अनलिमिटेड फिजिकल फैसिलिटीज़ का यूज़ करेंगे तो उसकी वजह से anti ecological, anti people, anti ecological मतलब इकोलॉजी ख़राब होगी, इकोसिस्टम डैमेज होगा, किसी भी ऑर्गेनिज्म का अफेक्ट पड़ेगा, तो उसके पीछे वाले सारे मरना स्टार्ट हो जाएंगे और अल्टीमेटली ह्यूमंस पे बात आ जाती है, ठीक है।
तो हमें ज़्यादा यूज़ नहीं करना चीज़ों को, ठीक है। यहाँ तक सारी बातें क्लियर हो गई। और हमें ऐसा भी नहीं सोचना है कि हम खुश दुनिया जाए भाड़ में। ये जो फोर्थ पॉइंट आपका लिखा है, यहाँ पर लिखा हुआ है कि हमें ऐसा नहीं सोचना है कि हम खुश रहेंगे दुनिया जाएगी भाड़ में। हमें दुनिया का भी सोच के चलना है क्योंकि हम भी वहाँ के एक मेंबर हैं, ठीक है। तो ऐसा कभी भी दिमाग में नहीं आया कि यार हमारा काम हो रहा है, हमें क्या फ़र्क पड़ रहा है, होने दो जैसा हो रहा है, हमें कौन सा रहना है, सौ साल ही हम जिएंगे। अरे तो भाई आने वाली पीढ़ी भी तो आप ही की होगी, तो थोड़ा हमें देख के चलना पड़ता है, ठीक है। लास्ट आपको यहाँ पे दे रखा है ग्लोबल वार्मिंग भी हो सकती है, पॉल्यूशन भी हो रहा है हमारी वजह से। तो हम जो भी फिजिकल फैसिलिटीज़ का बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं ना, तो उसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है, पॉल्यूशन हो रहा है। और ग्लोबल वार्मिंग होने से ओजोन डिप्लीशन, पॉल्यूशन होने से कितनी सारी चीज़ें हैं, कितनी सारी एलर्जीज हो सकती हैं। तो this all problem are outcome of our wrong understanding and behaviour. ये नेचर हमें देती है। जैसे आपने केदारनाथ में वो जो इतना तेज़ बाढ़ आई थी, वो क्यों आई थी? क्योंकि हम नेचर के साथ परेशानी कर रहे हैं, नेचर के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। हम दिन पे दिन पॉल्यूशन बढ़ा रहे हैं, गंदगी बढ़ा रहे हैं, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ा रहे हैं। तो उस कंडीशन में क्या होता है, नेचर भी तो रिवर्ट करेगी, तो वो उसका आउटकम था। तो ये सब क्या है, ग्लोबल वार्मिंग, पॉल्यूशन और ये एंटी इकोलॉजिकल, एंटी पीपल, ये सारे आउटकम है। जो भी हम कर रहे हैं ना, जो भी हम हमारी भूल से कर रहे हैं, हमें समझ में नहीं है कि हम कर रहे हैं, पर हम जो कर रहे हैं वो उसका आउटकम है। फिर ये symptoms of a happy person, एक हैप्पी पर्सन के क्या-क्या सिम्टम होंगे आप खुद बताओ यार। किताबी कीड़ा बनने से कोई मतलब नहीं, आप खुद बताओ कि अगर एक हैप्पी पर्सन है तो वो कैसे कैसे दिखेगा। वो कॉन्फिडेंट रहेगा, यस और नो, कॉन्फिडेंट रहेगा, ठीक है। उसके पास से पॉजिटिव वाइब्स आएंगी, कॉन्फिडेंट रहेगा, पॉजिटिव वाइब्स आएंगी और हैप्पी रहेगा। हैप्पी पर्सन है तो हैप्पी तो रहेगा ही सही। और आसपास के लोगों की मदद करेगा, उसका नेचर अच्छा होगा, वो शांत रहेगा, काम रहेगा, ठीक है। वो कोई भी डिसीजन लेने से पहले सोचेगा। तो मतलब एक हैप्पी पर्सन काफ़ी कुछ कर सकता है, क्योंकि एक हैप्पी पर्सन जो है सेल्फ वैल्यू के साथ जीता है। उसको पता है क्या करना है, कैसे करना है, क्यों करना है, उसको दुनिया की समझ है। और जो हैप्पी पर्सन होता है ना, वो प्रेजेंट में जीता है। वो ये कहता है कि पास्ट जाए भाड़ में, फ्यूचर जाए मुझे मतलब नहीं, मैं प्रेजेंट में जीता हूँ, प्रेजेंट में मैं क्या कर रहा हूँ मुझे उससे मतलब है। हमें पास्ट से मतलब नहीं है, पास्ट को भूलो, फ्यूचर को निहारो और प्रेजेंट में काम करो तो हैप्पी रहोगे। पास्ट को लेके बैठोगे तो रोते रहोगे। ऐसा बुक कह रही है, मैं नहीं कह रहा, मैं भी यही कह रहा हूँ, वैसे मतलब एक ही है, ठीक है।
और जो हैप्पी पर्सन होते हैं ना, हर चीज़ में थैंकफुलनेस शो करते हैं, मतलब लाइक एक तरह से बहुत ही अच्छा व्यवहार रखते हैं। भले उनको आप छोटी से छोटी चीज़ भी कहोगे या उनके लिए करोगे तो आपको थैंक यू वगैरह बोलेंगे, और काफ़ी एक पॉजिटिव इन्वायरमेंट, पॉजिटिव वाइब्स और एक लाइक बहुत अच्छा इन्वायरमेंट होता है वो वाला। तो अपना इन्वायरमेंट सही कर लो, सीधा सा बात है। ये भी यही समझाने की कोशिश कर रहा है कब से। उनके काम से उनको सुख मिलता है। जैसे मुझे, मुझे lecture बना के सुख मिलता है, चाहे कितना ही लंबा बने, मैं बनाता हूँ, मैं बोलता हूँ, मैं नॉन स्टॉप बोलता हूँ, तो मेरे काम से मुझे सुख मिलता है, मैं हैप्पी हूँ, ठीक है। इन शॉर्ट अगर मैं सीधी सीधी बात करूँ, see everything calmly and analyse every situation, see good in everything, never react immediately, able to control their emotion in a good way. ये सारी अच्छी अच्छी बातें यहाँ पर मैंने बता दी आपको, ठीक है। अब हार्मोनी एट ऑल लेवल्स, तो एक है यहाँ पर living in myself, living in family, living in society. Harmony मतलब तालमेल आपकी कहाँ कहाँ होनी चाहिए, खुद में, फैमिली में, सोसाइटी में, नेचर में, बात ख़त्म। अब आपको यहाँ पे लिखा है लिविंग इन माई सेल्फ, आप खुद को अलग कैसे बनाते हैं, आपकी डिज़ायर, आपके थॉट, ये सब आपको खुद को अलग बनाते हैं। जैसे आपकी डिज़ायर कुछ अलग है, आपके थॉट्स कुछ अलग है, आपकी चॉइस अलग है, तो ये आपको दूसरों से अलग बनाते हैं। जैसे मैं हूँ, आप हैं, आपकी डिज़ायर अलग है, आपको किसी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में जाना है, किसी को बिजनेस खोलना है, किसी को इंडस्ट्री सेटअप ही करनी है, तो सबकी डिज़ायर अलग है, गोल अलग है, थॉट अलग है, चॉइस अलग है, तो हम एक दूसरे को अलग ऐसे बनाते हैं, ठीक है। और ख़ुद को समझना ज़रूरी है, जैसा कि मैंने आपको पहले भी कहा था, सेल्फ एक्सप्लोरेशन ज़रूरी है, क्योंकि सेल्फ एक्सप्लोरेशन से ही आपको टारगेट गोल मिलता है। और अगर आप खुद को नहीं समझ सकते, आप सेल्फ एक्सप्लोरेशन में अच्छे नहीं हो, तो आप बहुत दुखी रहने वाले हो। तो सबसे पहले सेल्फ एक्सप्लोरेशन करो, खुद को समझो, खुद को जानो, खुद को बेहतर करो और खुद डिसाइड करो कि हमें क्या करना है, खुद डिसाइड करो कि हम क्या बनना चाहते हैं। तो ये जो भी पैराग्राफ यहाँ पे लिखे हुए हैं ना, इन सब की मतलब मैंने आपको बता दिया कि हम सबसे अलग कैसे बनते हैं, हम खुद में कैसे जीते हैं, हम हमारे चॉइस को, डिज़ायर को, थॉट को, सबको अलग-अलग रखते हैं। हर पर्सन का अलग चॉइस होता है, अलग थॉट होता है, अलग डिज़ायर होता है। सेल्फ एक्सप्लोरेशन करना ज़रूरी होता है, नहीं तो हम दुखी रहेंगे। और साथ ही साथ हमें खुद को डिसाइड करना होता है कि हमें कहाँ जाना है, क्या बनना है और क्या करना है, किसी दूसरे पे निर्भर नहीं रहना। नाउ सेकंड है लिविंग इन फैमिली। जैसे मैं यहाँ पे खड़ा हूँ तो पेरेंट, फ्रेंड, क्लासमेट, सिबलिंग के साथ हम कैसे इंटरेक्ट कर रहे हैं, सबके साथ अलग-अलग इंटरेक्शन होना चाहिए। जैसे पेरेंट्स के साथ आज्ञाकारी, फ्रेंड के साथ बहुत शैतान, क्लासमेट के साथ एकदम खुल के, सिबलिंग के साथ मतलब एक प्रॉपर मैनर होना चाहिए, ठीक है। लाइक सिबलिंग के साथ तो हम सब कुछ शेयर भी कर सकते हैं एंड ऑल।
तो हमें सबके साथ इंटरेक्ट करना आना चाहिए कि किससे क्या बात करनी है, कितनी बात करनी है, किसको किस तरह से रखना है, किस तरह से व्यवहार रखना है, किस तरह से उन्हें लव करना है, केयर करना है, ठीक है, उनको समझना है। उनको तो तभी समझोगे ना जब सेल्फ एक्सप्लोरेशन होगा। तो self exploration is the main thing. पहले खुद को समझो फिर दूसरों की मदद करो। खुद को समझो फिर उन्हें भी अच्छे से समझाओगे। हारमोनी अच्छी होनी चाहिए। देखो तालमेल तो ज़रूरी है, सीधी सी बात है। आपकी और आपके कज़न की अगर बनती है तो आप साथ रहोगे, नहीं बनेगी तो अलग-अलग रहोगे। नेक्स्ट आपको दे रखा है लिविंग इन सोसाइटी। देखो हम जहाँ रहते हैं, जहाँ भी हम रहते हैं, जो भी हम हैं, हम पूरी तरह से सोसाइटी पे डिपेंड है। जैसे अगर आपकी तबीयत ख़राब हो गई तो आपको डॉक्टर के पास जाना है, अगर आपके बच्चे को पढ़ना है तो उसको स्कूल या कॉलेज जाना पड़ेगा, और आजकल तो यूट्यूब से पढ़ रहे हैं, ठीक है, स्कूल कॉलेज से तो कोई मतलब नहीं है। तो हम टोटली डिपेंडेंट है, है कि नहीं? हम सोसाइटी पे टोटली डिपेंडेंट है। अगर हमें हेल्थ ख़राब होती है तो हमें डॉक्टर के पास जाना है, पढ़ाई अच्छी नहीं हो पा रही तो स्कूल भेजो, कॉलेज भेजो, यूट्यूब पे भेजो। तो हमें क्या करना चाहिए, वर्ल्ड वाइड हारमोनी बना के रखनी चाहिए। जैसे तारक मेहता का जेठालाल, उसकी हर जगह जान पहचान है। और उससे भी बड़ा एग्जाम्पल दूँ, पर वो तो खैर बत्ती देना हो गया, उससे बड़ा एग्जाम्पल है सुंदरलाल, जो तारक मेहता में जेठालाल का साला है। तो वो तो उसकी जान पहचान तो वो दयाबेन बताती रहती, पता नहीं कहाँ कहाँ है। तो हमें क्या करना है कि वर्ल्ड वाइड हारमोनी बना के रखनी है, एक मेंटेनेंस रखना चाहिए, हर किसी से रिलेशनशिप अच्छा रखना चाहिए, अंडरस्टैंडिंग अच्छी रखनी चाहिए, प्रॉपर रखनी चाहिए, क्योंकि हम टोटल डिपेंडेंट है। जिनसे हम रोज़ किसी ना किसी तरीके से कांटेक्ट में आते हैं वो है सोसाइटी। हम आते ही हैं कांटेक्ट में किसी ना किसी तरीके से, हॉस्पिटल हमें जाना ही रहता है, चाहे हमारी तबीयत ख़राब हो या चाहिए, चाहे हमारे भाई की हो या हमारी बहन की हो या हमारे घर में किसी की हो, तो हमें कनेक्ट होना ही पड़ता है हॉस्पिटल से, डॉक्टर से, ठीक है। स्कूल कॉलेज हमें जाना ही पड़ता है। जॉब पे जा रहे हो तो ऑफिस, बॉस, स्टाफ मेंबर सबसे कनेक्ट होना पड़ता है। सेकंड है आपका यहाँ पर लिविंग इन नेचुरल एग्जिस्टेंस। हम एक इकोसिस्टम में रहते हैं तो हमें इकोसिस्टम को बना के रखना चाहिए। हर चीज़ के लिए हमें नेचर को समझना ज़रूरी है, ठीक है। अगर हम इकोसिस्टम के बारे में बात करें तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि हर ऑर्गेनिज्म को जीने का हक है, तो हम हमारी फिजिकल फैसिलिटीज़ का यूज़ ज़्यादा नहीं करेंगे, वरना उससे इकोसिस्टम डैमेज होगी, और इकोसिस्टम डैमेज होगी तो साइकिल डैमेज होगी, साइकिल डैमेज होगी तो एंटी इकोलॉजिकल काम हो जाएंगे ये, और हम कैसे कह सकते हैं कि ह्यूमन लाइफ को भी खतरा है, ठीक है, एक्सटिंक्ट होने का आने वाले टाइम पे। तो हमें इकोसिस्टम को मेंटेन रखना चाहिए और नेचर को समझना चाहिए। तो ये इकोसिस्टम वाली बातें हैं, नेचर वाली बातें हैं।
अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रखे हैं। ये आपका हो चुका है यूनिट नंबर वन, जहाँ पर हमने देखा living in society, living in natural existence, living in myself, living in family, harmony at all level, and then उससे पहले हमने देखा था कि एक हैप्पी पर्सन कैसा दिखता है। बहुत सारी बातें हमने देखी। आई होप आपको ये पूरा lecture क्लियर होगा, हो गया होगा, क्योंकि मैंने आपको काफ़ी सिंपल और हिंदी में समझाया है। देखो, घुमा फिरा की बातें वही है जो मैंने अलग-अलग तरह से, अलग-अलग तरह से आपको बताई है। बहुत जल्द मिलेंगे आपसे यूनिट नंबर टू में। तब तक के लिए subscribe, share and follow for more. And Telegram से जुड़ जाना, अगर आपको ये नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो टेलीग्राम के पिन मैसेज चेक कर लो या इंस्टाग्राम पे मुझे डीएम कर लो, दोनों की लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Have a nice day, thank you.